वहीं देवरिया जिले में जहां घाघरा नदी का रौद्र रूप जारी है, नदी का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है, जिससे 3 दर्जन से अधिक गांव बाढ़ से प्रभावित है और वहां के लोग भयभीत और सहमे हैं। जब BHARAT SAMACHAR की टीम नाव में बैठकर लगभग 3 किलोमीटर की दूरी तय कर बरहज तहसील के कटैलवा गांव में पहुंची तो वहां की तस्वीरें भयावह थी। गांव पूरी तरह से जलमग्न हो गया है, घरों में पानी घुस गया है। इस गांव के कुछ लोगों ने अपना आशियाना या तो छत पर बना लिया है और जिसके पास छत नहीं है ये लोग गांव से पलायन कर कुछ दूरी पर जाकर अपना आशियाना बना लिए हैं। आपको बता दें कि बाढ़ पीड़ितों ने प्रशासन पर अनदेखी करने का गंभीर आरोप लगाया है। प्रशासन पर अनदेखी।
सरयू नदी ने अपना रौद्र रूप दिखाना शुरू कर दिया है। मैं इस वक्त मौजूद हूं कटैलवा गांव में, जो बरहज तहसील के जो सरयू नदी के किनारे यह गांव है। इस गांव में तकरीबन सैकड़ों घर हैं और इन घरों में पानी घुस चुका है। देखिए कि लोगों का कैसे जीवन जो है अस्त व्यस्त है। और ये BHARAT SAMACHar की टीम इस गांव में पहुंच चुकी है और लोगों की यहाँ की हकीकत दिखा रही है कि देवरिया के जिला प्रशासन ने इनके लिए क्या व्यवस्था कर रखी है। और हमारे साथ देखिए तमाम लोग हैं जो हमारे साथ नाव पे बैठे हैं और इस गांव में चल रहे हैं। इनसे मैं बात करूंगा कि इनके लिए जिला प्रशासन ने क्या क्या राहत के लिए सामग्रियां दी हैं और ये कैसे लोग अपना जीवन यापन कर रहे हैं, क्या क्या व्यवस्था की गई है, कौन सा गाँव है, पूरी बात।
नाम है। और हम बताना चाहते हैं आपको कि यहाँ पे राशन की व्यवस्था सरकार द्वारा की गई है। आज ही पैकेज वितरण होगा।
और ये मेरे गांव की स्थिति तो काफ़ी ख़राब है। आज प्रशासन ने राहत सामग्री बंटवानी शुरू की है, लेकिन ये दिक्कत ये है लोगों की यहाँ से कि कहाँ जाएं हम लोग यहाँ से, क्योंकि राहत सामग्री बंटवाने के बाद अगर उससे तो काम चलने वाला नहीं है। यहाँ से पानी में लोग बसे हुए हैं और कुछ इस तरह का प्रशासन से अगर व्यवस्था हो जाए कहीं ऊंचे स्थान के लिए तो हमारे ग्राम सभा के लिए और बढ़िया रहेगा।
आज पहला दिन है जो यहाँ राहत सामग्री बटाने आ रहा है। उसके बाद अभी फ़िलहाल ज़्यादा कुछ सहयोग नहीं हुआ है।
देवरिया से BHARAT SAMACHar के लिए मनीष मिश्रा।
इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ चुके मनीष। देखिए जिस तरह से अब नदियां रौद्र रूप अपना दिखा रही है, लोगों को खासा दिक्कतों का भी सामना करना पड़ रहा है। प्रशासन लगातार दावे कर रही है, उन्हें मदद पहुंचाया जा रहा है, लेकिन जो तस्वीर अभी आपने देवरिया से सामने दिखाई यह कुछ अलग ही जो दास्ता है वो बयां कर रही है। क्या कुछ पूरा मामला है?
जी देखिए, मैं आपको बताऊं कि देवरिया जनपद में जो सरयू नदी है वो अपना तांडव रूप दिखा रही है। इसमें जो है काफी जलस्तर बढ़ जाने की वजह से कई गांव में पानी भर गया है, घरों में पानी भर गया है, लोगों का जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। कई लोगों ने अपने जिनके पास छत है वो तो छतों पे उन्होंने अपना सहारा बनाया है, लेकिन जो झुग्गी झोपड़ियों में और जो कच्चे मकानों में रहते हैं, उन लोगों ने जो है अपना आशियाना या तो कहीं सड़क के किनारे बना लिया है या तो कहीं खेतों में। कुल मिला के देखिए कि जब BHARAT SAMACHar की टीम नाव से तकरीबन 3 किलोमीटर दूर जाकर के गांव के लोगों के हाल चाल जाना, तो तस्वीरें बयां कर रही हैं कि किस तरह से लोग काफी परेशान दिखाई दे रहे हैं। बाढ़ पीड़ितों के लिए दर्द जो है, बाढ़ पीड़ितों ने BHARAT SAMACHar पर अपना दर्द उसको साझा किया कि उनको राहत सामग्रियां तो कल की डेट में मिली है, लेकिन ये लोग ये चाहते हैं कि हमें कहीं सुरक्षित स्थानों पर रखा जाए जिससे हमारी रात दिन गुजर सके, और ये लोग काफी डरे सहमे हैं। तो कहीं ना देखा जाए तो देवरिया का जिला प्रशासन ये दावा करता है कि हमारी सारी व्यवस्थाएं की गई हैं, लेकिन ये तस्वीरें ये बयां कर रही हैं कि किस तरह से लोग जो है आज भी भुखमरी के कगार पे कहा जाए, या इनको भोजन नहीं मिल रहा है या इनको राहत किट समय से नहीं दिया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं ऐसे लोगों को जो है राहत किट।
बिल्कुल मनीष, देखिए जिस तरह से लगातार मुख्यमंत्री खुद सर्वेक्षण कर रहे हैं, राहत कैंपों के निर्देश दिए जा रहे हैं, राहत कैंपों में स्वास्थ्य व्यवस्था के निर्देश दिए जा रहे हैं, उसके बावजूद भी क्या कोई राहत कैंप नहीं बनाया गया है यहाँ के लोगों के लिए?
जी देखिए, स्वाभाविक की मैं बात बताऊं कि जो है राहत कैंप बनाए गए हैं, चौकियां बनाई गई हैं, नावें लगाई गई हैं, लेकिन जिस तरह से कहा जाए कि तहसील प्रशासन जो है वहां बरहज का तहसील प्रशासन जो है ढुलमुल रवैये की तरह काम कर रहा है। जो उनके लोग हैं उनका तो पहुंचा रहा है, लेकिन गांव-गांव तक इन लोगों का कहना है कि गांव-गांव तक लोग अधिकारी नहीं पहुंच रहे हैं और जो सड़क के किनारे हैं, जो सुरक्षित स्थान पर उनको राहत किट दे दी जा रही है। तो कहीं ना कहीं देवरिया।
ठीक है मनीष, तमाम जानकारी के लिए आपका शुक्रिया।